Welcome to cooking shooking with Priya. आज मैं आपको छह तरीके से बच्चों की मनपसंद popsicles बनाना बताऊंगी। पहले मैंने छह तरह की फ्रूट popsicles बनाना बताई है, उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप जरूर देखें। बच्चे फ्रूट पसंद नहीं करते हैं तो हम popsicles बनाकर उनको दे सकते हैं, लेकिन आज मैं आपको शरबत से कैसे हम popsicles बनाएंगे अलग अलग फ्लेवर की, वो बनाना बताऊंगी। आप मेरा वीडियो पूरा ध्यान से देखें और यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। वीडियो अच्छा लगा तो शेयर करें और कमेंट करके जरूर बताएं। तो चलिए बिना समय गंवाए हमारा वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम रोज फ्लेवर की यानी गुलाब की popsicles बनाएंगे, तो उसके लिए हमें चाहिएगा रोज का शरबत। गिलास में मैं रोज शरबत ऐड करूंगी, गुलाब का शरबत। ये मेरा होममेड शरबत है, इसका वीडियो आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने इसका लिंक दे दिया है। वन पार्ट मैंने लिया रोज का शरबत। अब इसमें हम पानी ऐड करेंगे टू पार्ट। रोज शरबत बनकर हमारा तैयार हो गया है। अब हम बनाएंगे ऑरेंज शरबत। ऑरेंज शरबत बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ऑरेंज शरबत लिया है, इसका वीडियो भी आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। वन पार्ट इसमें हम ये ऐड करेंगे और हम डालेंगे इसमें पानी टू पार्ट। ऑरेंज शरबत बनकर हमारा तैयार हो गया है। ऑरेंज शरबत की popsicles जो है बच्चों को बहुत ही पसंद आती है, आप जरूर एक बार बनाइए। अब हम बनाएंगे खस फ्लेवर का, तो ये मैंने खस फ्लेवर का इसमें डाल रही हूँ वन पार्ट। टू पार्ट हम ऐड करेंगे पानी के। खस फ्लेवर का शरबत भी हमारा बनकर तैयार हो गया है। अब हम बनाएंगे Lemon फ्लेवर का शरबत। Lemon फ्लेवर का बनाने के लिए टू टीस्पून मैं यहाँ पे लेमन जूस ऐड करूंगी। इसमें थोड़ा पानी ऐड करेंगे हम। अब हम ऐड करेंगे शुगर सिरप। आप चाहे तो पीसी हुई शक्कर भी डाल सकते हैं। थ्री टीस्पून मैंने इसमें शुगर सिरप ऐड किया है। वन फोर टीस्पून डालेंगे हम इसमें काला नमक और सभी को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। Lemon फ्लेवर का शरबत भी बनकर हमारा तैयार हो गया है। अब हम मिल्क रोज फ्लेवर का बनाएंगे, तो उसके लिए हम लेंगे गुलाब का शरबत और हम ऐड करेंगे इसमें मिल्क, बिल्कुल ठंडा मिल्क ऐड करेंगे हम इसमें।
और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये popsicles भी बहुत ही टेस्टी लगती है। अब हम बनाएंगे ओनली फॉर दूध की। तो दूध को मैंने गाढ़ा कर लिया है और इसमें केसर ऐड कर दी है और दूध को ठंडा कर दिया है शक्कर डाल के, आप देख सकते हैं। मिल्क popsicles भी जो है खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। आप चाहे तो इसमें ड्राई fruits भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन बच्चों को कम पसंद आता है इसलिए मैंने ड्राई fruits इसमें ऐड नहीं किया है। कलर चेंज करने के लिए मैंने सिर्फ इसमें केसर ऐड की है। तो चलिए सभी को हम आइसक्रीम मोल्ड में फिल करेंगे। ये मैंने आइसक्रीम मोल्ड लिया है, इसमें अब हम फिल करेंगे। इसको कवर करने के लिए मैंने यहाँ पर फॉइल पेपर लिया है, तो इसको मैं कट करूंगी इसके नाप का। इस तरह मैंने इसको कट किया है और इस पर अब हम लगा देंगे। इस तरह आप देखिए बड़ी आसानी से ये कवर हो जाता है। इस तरह इस तरह की आइसक्रीम स्टिक जो है मार्केट में आसानी से मिल जाती है। तो इस पर हम स्टिक लगाएंगे तो नाइफ की मदद से हम हल्का सा बीच में होल करेंगे इस तरह देखिए, और स्टिक को हम इसके अंदर फील करेंगे, डाल देंगे। इस तरह सारे जूस को हमें फील करना है आइसक्रीम मोल्ड के अंदर। अब हम डालेंगे केसर मिल्क और हम करेंगे इसको भी फील और स्टिक को हम लगा देंगे इस तरह। अब हम फील करेंगे Lemon फ्लेवर की, तो अभी हम इस तरह कवर कर लेते हैं। अब हम डालेंगे रोज फ्लेवर, इस तरह करेंगे हम कवर। नाइफ की मदद से करना है बीच में होल और लगाएंगे हम इसमें स्टिक। अब हम डालेंगे ऑरेंज फ्लेवर। आपके पास यदि मोल्ड नहीं है तो आप छोटी ग्लास में भी इसको इस तरह डालकर कर सकते हैं। अब हम डालेंगे खस फ्लेवर का। इस तरह आप देख सकते हैं छह तरह की कलरफुल popsicles हमारी बनने को तैयार हो गई है। तो इनको अब हम फ्रीजर के अंदर रख देते हैं। सात से आठ घंटे तक हमें इनको फ्रीजर में रखना है। आप चाहे तो ओवरनाइट भी रख सकते हैं। तो चलिए फ्रीजर में सेट होने के लिए मैं इनको रख देती हूँ। आप देख सकते हैं हमारी popsicles बनकर तैयार हो गई है। मैंने इनको फ्रीजर से बाहर निकाल दिया है। छह से सात घंटे में इनको फ्रीजर में रख दिया था। तो चलिए अब हम इनको निकालते हैं। इनको निकालने के लिए मैंने इनको पानी के बाउल में रख दिया है ताकि आसानी से बाहर निकल जाए। चलिए अब हम फॉइल पेपर हटा लेते हैं। इस तरह देखिए बड़ी आसानी से हम इसको निकाल सकते हैं। ये देखिए आप देख सकते हैं हमारी रोज फ्लेवर यानी गुलाब फ्लेवर की पेप्सिकल बनकर तैयार हो गई है। देखिए कितनी अच्छी और सुंदर लग रही है।
अब हम खस फ्लेवर की निकालेंगे। ये देखिए कितनी अच्छी और डिलीशियस popsicles बनकर हमारी तैयार हुई है, आप देख सकते हैं। अब हम निकालेंगे ऑरेंज फ्लेवर की। आप देख सकते हैं कितनी डिलीशियस और यम्मी popsicles बनकर तैयार हुई है हमारी। ये देखिए हमारे मिल्क popsicles बनकर तैयार हो गई है। इसको भी हम निकाल लेते हैं। आप देख सकते हैं कितनी अच्छी लग रही है। अब हम निकालेंगे Lemon फ्लेवर की। आप देख सकते हैं बड़ी आसानी से निकल जाती है। कितनी अच्छी ट्रांसपेरेंट popsicles बनकर हमारी तैयार हुई है। अब निकालेंगे हमारी लास्ट popsicles जो है मिल्क रोज popsicles. ये देखिए कितनी यम्मी और डिलीशियस लग रही है, खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है ये वाली popsicles भी। आप देख सकते हैं छह तरह की popsicles बनकर हमारी तैयार हो गई है। देखने में भी कितनी सुंदर और अट्रैक्टिव लग रही है। मेरे और भी वीडियोस देखने के लिए ऊपर आई बटन पर क्लिक करके आप देख सकते हैं। और यदि आप मुझे फेसबुक, इंस्टाग्राम या ट्विटर पर फॉलो करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन पर दिए गए लिंक पर क्लिक करके आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। Thank you for watching my video. आपका दिन शुभ रहे।